हेलो फ्रेंड, सर्दियाँ आ गई हैं, साथ में आ गई है फ्रेश फ्रेश हरी हरी methi. तो इस बार अगर आपने हरी methi से ये theplay नहीं बनाए तो आपने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मिस कर दी है। तो बिना देर करे हरी methi से ये theplay बनाकर देखिएगा, इतने ज़्यादा सॉफ्ट ये theplay बनकर तैयार होते हैं। नाश्ते में खाइए, बच्चों के टिफ़िन में रखिए, सफ़र में लेकर जाइए, बहुत ही टेस्टी ये theplay बनकर तैयार होंगे। चटनी के साथ, अचार के साथ खाइए। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि ये इतने मसालेदार होते हैं ना, तो हमें इसके साथ कुछ भी खाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए बिना देर करे इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके बनाने के लिए हमें सबसे पहले फ्रेश methi की ज़रूरत है। तो मैंने एक बंच फ्रेश methi ले लिया था, पत्तियाँ उसकी तोड़ ली थी, अच्छे से धो लेना है और धोने के बाद हमें इसको एकदम बारीक बारीक कट करना है। Theplay बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि methi को आपको बारीक कट करना है। और अगर आप इसको सफ़र के लिए लेकर जा रहे हैं ना, तो आप ध्यान रखिएगा कि आप methi को अच्छे से सुखा लीजिएगा। यहाँ पर सारी methi को एकदम बारीक बारीक मैंने कट कर लिया है। और जब भी आप methi वगैरह बना रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा कट करने से पहले इसको धो लेना है। अब एक चटपटा सा मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए मिक्सर जार ले लेना है, हरा धनिया ले लिया है, साथ में आठ दस हरी मिर्च और अदरक ले लेना है। उसमें थोड़ा सा पानी डालकर इस तरह से बढ़िया सा पेस्ट बना लिया था। अब एक बड़ा सा बर्तन या परात कुछ भी ले लीजिएगा, उसमें मैंने लिया है डेढ़ कटोरी आटा, क्योंकि जो methi को कट करने के बाद जब मैंने मेज़र किया था तो वो डेढ़ कटोरी थी। तो टोटल डेढ़ कटोरी आटे में डेढ़ कटोरी methi ले लेना है, नमक लेना है, अजवाइन लेना है, उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, साथ में अमचूर ले लिया है मज़ेदार टेस्ट के लिए। उसके बाद इसको खस्ता बनाने के लिए, टेस्टी बनाने के लिए बेसन डाल दिया है दो चम्मच। उसके बाद जो हमने पेस्ट पीस कर रखा था उसको डाल देना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कटी हुई हरी methi और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी ऑयल। ऑयल इसमें थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा क्योंकि जो theplay हैं ना वो बढ़िया से सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे और हम इसको थोड़े लंबे टाइम तक भी स्टोर कर पाएंगे अगर आप इसको सफ़र में लेकर जा रहे हैं। ये theplay जो है गुजरात की बहुत ही फेमस डिश है, बहुत टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। ख़ासतौर पर इसको नाश्ते में और सफ़र के लिए बनाया जाता है। मिक्सर जार में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो मैंने पानी डाल करके इस तरह से आटे में ऐड कर दिया। इसे तीखापन बना रहेगा, जार तो साफ़ हो ही जाएगा। अब देखिए इसका ना हमें गीला सा डो लगा कर रखना है। रोटी के लिए जैसा आप डो बनाते हैं उससे हल्का सा गीला डो हमें इसका बना लेना है, बट आप पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा क्योंकि methi भी मॉइस्चर छोड़ देती है। अभी डो लगाने के बाद इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा करके हमें इसको रख देना है पाँच दस मिनट के लिए। तब तक आप चटनी वगैरह बना सकते हैं। वैसे तो आप इसको ऐसे भी खाएंगे तो ये बहुत टेस्टी लगता है। दस मिनट हो गए थे, अभी हमें क्या करना है, इसको चिकना कर लेना है। आप कभी भी रोटी पराठे theplay कुछ भी बना रहे हैं ना, आटे को गूंथने के बाद उसको रेस्ट पे रखकर थोड़ा सा चिकना कर लेते ना तो बहुत बढ़िया ये बनकर तैयार होते हैं।
बस अभी हमें क्या करना है, सारी की सारी लोइयाँ बना लेना है। और एक और बात मैं आपको बताती हूँ, जो theplay होते हैं ना, इसको ना आपको कोशिश करना है कि एकदम जितना हो सके उतना आपको इसको पतला बेलना है। जितना आप इसको पतला बेल सकते हैं ना उतना पतला बेलना है। डेढ़ कटोरी आटे में आराम से पंद्रह से बीस theplay बनकर तैयार हो जाते हैं और आपको ढेर सारे इनको बेल कर रख लेना है। वो क्यों? कि जो theplay होते हैं ना वो एकदम सॉफ्ट होते हैं और सॉफ्ट बनाने के लिए हमें इसको एकदम हाई फ्लेम पर सेकना है। पराठे वगैरह के जैसे मीडियम फ्लेम पर नहीं सेकना, नहीं तो ये कड़क हो जाएंगे। तो एकदम हाई फ्लेम पर फटाफट से इनको सेक लेना है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि पहले ढेर सारे बनाकर रख लीजिएगा और उसके बाद फटाफट से सेक लीजिएगा। अगर आपकी स्पीड तेज़ है तो आप तुरंत बनाते जाइएगा, तुरंत सेकते जाइएगा। तो हमें दोनों तरफ से ऑयल लगाकर हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से सेक लेना है। इससे क्या होगा, theplay theplay है ना एकदम सॉफ्ट बनेंगे, ये हार्ड नहीं होंगे। इसी तरीके से मैं सारे के सारे थेपलों को सेक लूँगी। आप चाहे तो यहाँ पर घी वगैरह का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ऑयल लगाया है और लीजिए गर्मा गर्म हमारे theplay सारे बनकर तैयार हो गए हैं। ढेर सारे बनाने में ये ठंडे भी हो गए हैं। चटनी के साथ, सॉस के साथ, अचार के साथ कैसे भी खाइएगा, बहुत मज़ेदार ये बनकर तैयार होते हैं। और एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा, बहुत इजी और टेस्टी और हेल्दी ये हमारा nashta बनकर तैयार होता है। ख़ास तौर पर इसको सर्दियों में बनाया जाता है क्योंकि सर्दियों में फ्रेश methi ढेर सारी आती है। तो इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। Bye bye.